गुड न्यूज़, दक्षिण पश्चिम रेलवे ने विद्युतीकरण लक्ष्य को पार किया। इसके नेटवर्क के कुल 3566 किलोमीटर लंबे मार्ग में से 1734 किलोमीटर का अब तक विद्युतीकरण किया जा चुका है। 2030 तक हरित रेलवे के विजन की दिशा में प्रयास करते हुए, अपने नेटवर्क के फास्ट-ट्रैकिंग विद्युतीकरण पर कदम बढ़ाते हुए दक्षिण पश्चिम रेलवे ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए रेलवे बोर्ड के चार सौ उनसठ रूट किलोमीटर के लक्ष्य को पार करते हुए 28 मार्च 2022 तक 511.7 किलोमीटर लंबे मार्ग का विद्युतीकरण हासिल किया है। पिछले वित्तीय वर्ष 2020-21 में दक्षिण पश्चिम रेलवे ने अपने नेटवर्क के चार सौ छिहत्तर दशमलव सात किलोमीटर लंबे मार्ग का विद्युतीकरण कार्य पूर्ण किया। मार्च 2022 के दौरान विद्युतीकरण के बाद दक्षिण पश्चिम रेलवे के निम्नलिखित खंडों को चालू किया गया है। येलहंका-चिक्काबल्लापुर 45 किलोमीटर, तुमकुरु-निट्टुरु 27 किलोमीटर, सिवाड़ी-ओमलुरु 44 किलोमीटर, होसदुर्गा-चिकजाजुर 30 किलोमीटर, अलनावर-अंबेवाड़ी 26 किलोमीटर, गडग-होल अलूर 48 किलोमीटर, कुडाची-घटप्रभा 47 किलोमीटर और लोंडा-तिनई घाट 11 किलोमीटर डंडा। महाप्रबंधक श्री संजीव किशोर ने कहा कि लक्ष्य हासिल करते हुए उससे आगे बढ़ने की दिशा में किसी तरह की कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। उन्होंने कहा कि डिवीजनों और संचालन एवं विद्युत विभागों के बीच घनिष्ठ समन्वय और सहयोग ने बिजली के बुनियादी ढांचे को खड़ा करने के लिए लाइन ब्लॉक की समय पर उपलब्धता को सक्षम बनाया। उन्होंने दक्षिण पश्चिम रेलवे पर विद्युतीकरण कार्य में संलग्न कार्यकारी एजेंसियों C O R I, R V N L और P G C I L के उत्कृष्ट प्रयासों के लिए आभार व्यक्त किया है। इस विद्युतीकरण के पूर्ण होने के साथ दक्षिण पश्चिम रेलवे इस मार्ग के अधिकांश हिस्से पर विद्युत इंजन के साथ अधिक संख्या में रेलों का संचालन करेगा, जिससे दैनिक आधार पर डीजल की खपत में काफी कमी आने की उम्मीद है। इससे न केवल डीजल एवं जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता कम होगी, बल्कि लाइन क्षमता में भी वृद्धि होगी और रेलों की गति के साथ समय पालन में सुधार होगा। वर्ष 2016 में लगभग आरकेएम से बढ़कर एसडब्ल्यूआर नेटवर्क के कुल 3566 किलोमीटर लंबे मार्ग में से विद्युतीकृत ट्रैक की लंबाई 1734 किलोमीटर हो गई है।